तो इसे कहते हैं सिंपल Magnetic Train, जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक पावर की मदद से इस कॉइल में ट्रेवल कर रही है। तो क्या है इस पावर की वजह? असल में इस ए ए बैटरी के सिरों पर लगे दोनों मैग्नेट्स जब इस कॉइल को छूते हैं तो ये हिस्सा एक क्लोज इलेक्ट्रिकल सर्किट बन जाता है। कॉइल में जैसे ही करंट फ्लो होता है तो उसके अंदर से एक मैग्नेटिक फील्ड इंड्यूस होती है जो इस एक्सटर्नल मैग्नेट की मैग्नेटिक फील्ड को धक्का देती है या उसको रिपेल करती है। बस फिर ट्रेन को पुश मिल जाता है और ट्रेन दौड़ने लगती है। वैसे सोलेनॉइड भी इसी तरह काम करती है।